Pointing Devices Objectives Pointing Devices का लेसन करने के बाद आप जान सकेंगे कि Computer Mouse क्या है, इसके मुख्तलिफ functions क्या है और इसकी इलावा चंद और Pointing Devices कौन सी है Mouse इस वाक्त आप स्क्रीन पर जो डिवाइस देख रही हैं, हम उसे Mouse कहती है ये एक ऐसी डिवाइस है, जिसकी मदद से हम Computer Screen पर किसी चीज़ की बाआसानी निशान दही कर सकते हैं बजाहिर ये एक चोटी सी डिवाइस है, लेकिन है बड़े काम की बाजार में मुख्तलिफ किसम के माउस मौजूद हैं, जिन में से कुछ इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये सब देखने में मुख्तलिफ जरूर है, मगर ये काम एक ही जैसा करते हैं हम इन में से एक को तफसील से देखेंगे ये एक आम माउस है, हो सकता है कि आपका माउस इस माउस से मुख्तलिफ हो जरा गोर से इसको देखिए, इस पर दो बटन लगे हुए हैं दाइम बटन को राइट माउस बटन और बाइम बटन को लेफ्ट माउस बटन कहते हैं सबसे पहले हम देखते हैं कि माउस को इस्तमाल करने के लिए इसे कैसे पकड़ा जाता है आप देख रहे हैं कि माउस को माउस पैट पर रखा हुआ है देखिए कि माउस को पकड़ने के लिए हाथ की हतेली को इसके उपर रखा जा रहा है और हात की उंगलियों से इसे गरिफ्ट में लिया जा रहा है ये बात नोट करें कि पहली उंगली को मौज के left button पर रखा गया है और दूसरी उंगली को मौज के right button पर रखा गया है इस वक आपको screen के दो हिस्से नजर आ रहे हैं एक हिस्से में माउस है और दूसरे हिस्से में तीर का निशान अब हम माउस को पैट पर घसीट रही है क्या आपने बाइंचानिब स्क्रीन पर कोई तब्दिली महसूस की या आपको कुछ हिलता हुआ दिखाई दिया जी हाँ, आप माउस को जिस संप में हिलाते हैं तो स्क्रीन पर एक छोटा सा तीर का निशान भी बिलकुल उसी संप में हिलता है इस तीर के निशान को माउस पॉइंटर, एरो या माउस करसर कहते हैं अब हम माउस को दाइन जानिब घसीट रही हैं और जैसा कि आप देख रही हैं कि तीर का निशान भी उसी संप में जा रहा है अब हम माउस को उपर की जानिब घसीट रहे हैं और जैसा कि आप देख रही हैं कि तीर का निशान भी उपर जा रहा है क्लिकिंग और डबल क्लिकिंग हमने माउस को इस्तिमाल करना तो सीख लिया अब हम माउस के बटन्स का इस्तिमाल सीखते हैं माउस के बटन दो तरीकों से इस्तिमाल किये जाते हैं पहले तरीके में हम माउस के किसी भी बटन को एक मरतबा दबाते हैं इसको सिंगल क्लिक या क्लिक करना कहते हैं क्यूंकि जब माउस का बटन दबाय जाता है, तो क्लिक की आवाज आती है। इसी तरह, अगर हम माउस के किसी बटन को एक सेकंड में दो बार दबाएं, तो इसको डबल क्लिकिंग कहती हैं। डबल क्लिकिंग करते हुए इस बात का खास खयाल रखें, कि ये एक सेकंड के अंदर किया जाए, जैसा के आप देख रहे हैं। आप देख रही हैं कि हमने ये क्लिक किया और अब दोबारा क्लिक किया ये डबल क्लिकिंग हरकिज नहीं है बलके दो सिंगल क्लिक्स हैं इसी तरह माउस का दाया बटन भी इस्तिमाल होता है माउस के दाइम बटन को एक मरतबा दबाने की अमल को राइट क्लिकिंग कहती हैं जिससे स्क्रीन पर कुछ और इन्फरमेशन नजर आती है जैसे कि आप देख रही हैं इसकी डीटेल हम अगले लेसन में देखेंगे ड्रैगिंग, आईए अब हम माउस का एक और इस्तमाल देखते हैं हम माउस की मदद से कम्प्यूटर की स्क्रीन पर एक चीज़ को घसीट कर या ड्रैग करके दूसरी जगा पर ले जा सकते हैं इस अमल को ड्रैगिंग कहते हैं इस वक्त आपको स्क्रीन के दो हिससे नजर आ रहे हैं दाइं जानिब आपको माउस नजर आ रहा है और बाइं जानिब आपको एक किताब नजर आ रही है जिसे हम घसीट कर या ड्रैग करके उसके करीब पड़ी मेस पर रखेंगी सबसे पहले हम एरो को किताब के ऊपर लेकर आएं हैं अब आप स्क्रीन के दाएं तरफ देखिए यहाँ पर हमने माउस का बाया यानि लेफ्ट बटन दबाया है अब हम माउस पॉइंटर को मेस की तरफ घसी कर ले जा रही हैं देखिए माउस का बटन अब भी प्रेस्ट है यानि दबा हुआ है अब किताब मेस के ऊपर आ चुकी है अब माउस का बटन हमने छोड़ दिया है ताके किताब मेस पर रही इस तरह आपने देखा कि हमने माउस की मदद से किताब को ड्रैग करके यानि घसीट कर मेस पर रखा है यह अमल ड्रैगिंग कहलाता है Other Pointing Devices Pointing Devices हर वो device है जिसके मदद से हम computer की screen पर किसी चीज़ की निशान दिही करते है चुँके माउस के मदद से हम screen पर मुक्तलिफ चीज़ों की निशान दिही करते है इसलिए हम इनको Pointing Devices कहते है मगर माउस दुनिया की वाहिद Pointing Devices नहीं है इसके अलावा और भी Pointing Devices मौजूद है जैसे के Trackball और Trackpad ये एक Trackpad है जो इस वक्त screen पर नजर आ रहा है ये एक छोटी सी screen जैसा होता है ये Trackpad बहुत नाजुक सता से बनाया जाता है जैसा के आप देख रही हैं जिस पर हाथ की उंगली रखकर दाएं, बाएं या उपर नीचे हिलाए जाए तो कम्प्यूटर की screen पर तीर का निशान उसी संत में चलता है Trackball ये एक Trackball है ये भी एक Pointing Device है मगर देखा जाये तो सर्फ एक ball है जिसे हाथ की मदद से घुमाया जाता है देखिए इसको घुमाने से कम्प्यूटर की screen पर arrow उसी संत में चलता है जिस संत में हम इसे घुमाते हैं Summary Module 1 के इस हिस्से में हमने Mouse और दूस्ची Pointing Devices के बारे में देखा इसके साथ साथ हमने Mouse के जरिए Clicking, Double Clicking, Right Clicking और Dragging के तरीके भी सीखे और उनकी Exercise की हमने इस हिस्से में ये भी देखा कि Mouse को किसी पैट पर घसीटने से स्क्रीन पर एक तीर का निशान जिसे Pointer कहा जाता है उसी संत में चलता है ये तीर का निशान स्क्रीन पर किसी चीज़ की निशान दही करने के काम आता है Mouse के अलावा हमने Track Pad और Track Ball के बारे में भी मालूमात हासिल की ये भी Pointing Device है लेकिन Mouse से थोड़ा मुक्तलिफ है कर दोड़ा है